आज का ये विडियो माइक्रोसफ वर्ड का है और माइक्रोसफ वर्ड में क्या सिखेंगे देखिए यहां पर अगर आपको बेक्राउंड पे कलर बदल ना है तो होंट पे रहते गीज़ा आपको जाना होता है यहां पर और क्लिक करेंगे और फिर जो भी बैग्राउंड पे color आप apply करना चाहते हैं, you can apply easily, ये तो आपको पता है तरीका, और ये तरीका तो बहुत easy है, आप करी सकते हैं, लेकिन आज जो खास बात है, वो shortcut की करी हो जाएं, देखे, आपको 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 प्रेस करना है, केवल आइट के साथ प्रेस कीजिए, एच और देखे, यहाँ पर ये highlight है, देखे न, ये edge हाइलाइट है, और यही आपका color, तो यहाँ पर प्रेस करना है, एच, तो जैसे ये एच प्रेस करेंगे तो ये फिंडो ओपर हो जाती है, तो अब पसलता है, तो आपको शेयर करें, थैंक यू पर वाचिंग देश वीडियो